तो दोस्तों, वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकॉन को दबा दो। चॉकलेट बनाने का व्यापार कैसे शुरू करें? अक्सर महिलाएं अपनी कला का प्रदर्शन करते हुए घर पर कुछ चीज़ों का निर्माण कर उसका व्यापार करती है ताकि इससे वे अपनी आजीविका चला सकें। इसके अलावा कुछ महिलाएं अपने शौक को पूरा करने के लिए भी यह कार्य करती है। ऐसी ही एक वस्तु के बारे में जानकारी हम दे रहे हैं, वह वस्तु है चॉकलेट। जी हाँ, इसे आसानी से लोग घर पर बनाकर व्यापार शुरू कर सकते हैं। यदि आपके पास अलग अलग तरह की चॉकलेट बनाने की कला है और आप बहुत ही रचनात्मक तरीके से इसे बनाते हैं और इसके विशेषज्ञ हैं, तो आपके लिए घर पर चॉकलेट का निर्माण कर उसका व्यापार शुरू करना एक बहुत ही अच्छा विकल्प साबित हो सकता है। इससे आप अपने कौशल का उपयोग कर कुछ पैसे कमा सकते हैं और लोगों के सामने अपने कौशल को प्रदर्शित भी कर सकते हैं। यह कैसे होगा, यह जानकारी हम इस लेख में देने जा रहे हैं। किसी भी व्यापार को शुरू करने से पहले आपको उसके बाजार का पता लगा लेना चाहिए। आपको यह निर्धारित करना होगा कि आप अपने Chocklates के व्यापार को आपके क्षेत्र में दूसरों से अलग कैसे बना सकते हैं। इसके लिए आप यह देखें कि बाजार में लोग किस तरह की Chocklates का निर्माण कर उसे बेचते हैं और लोगों को किस तरह की चॉकलेट पसंद आ रही है, और उसके अनुसार आप अपनी चॉकलेट का निर्माण कर सकते हैं। पिछले एक दशक में चॉकलेट उद्योग में वृद्धि स्थानीय और विश्व स्तर दोनों में काफ़ी हद तक बढ़ी है और यह एक ऐसा आइटम है जिसकी मांग कभी कम नहीं होती, इसलिए इस व्यापार का भविष्य काफ़ी बेहतरीन हो सकता है। हालांकि जब आप घर पर चॉकलेट बनाते हैं तो इस व्यापार में प्रतिस्पर्धा मध्यम है, लेकिन यदि आप इसके लिए अच्छी मार्केटिंग की योजना बनाते हैं तो इससे आपको अधिक सफलता मिलेगी। कोई भी व्यक्ति जो चॉकलेट खाना एवं इसे बनाना पसंद करता है तो वह इस व्यापार को शुरू कर सकता है, फिर चाहे वह कोई गृहिणी महिला हो, किशोरी हो या कोई वरिष्ठ नागरिक ही क्यों न हो। कोई भी व्यक्ति जो इस व्यापार में रुचि रखता है और इसमें उनका कौशल बेहतरीन है, वह सफलतापूर्वक इस व्यवसाय को शुरू कर लाभ कमा सकता है। आवश्यक लाइसेंस एवं सर्टिफिकेट। इस व्यवसाय को शुरू करने के लिए कुछ आवश्यक लाइसेंस एवं सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, जो कि इस प्रकार है। ट्रेड या व्यापार लाइसेंस। सबसे आवश्यक है कि आप एक व्यवसाय लाइसेंस को प्राप्त करें। इसके लिए आपको लोकल अथॉरिटी से एन ओ सी करवाना होगा ताकि इससे आगे कोई परेशानी न हो। कंपनी रजिस्ट्रेशन। यदि आप इस व्यवसाय को एक कंपनी खोलकर शुरू कर रहे हैं तो आपको अपनी कंपनी को रजिस्टर करना आवश्यक है ताकि आपकी कंपनी कानूनी रूप से सही है यह प्रदर्शित हो सके, क्योंकि आजकल कई फर्जी कंपनियां बन रही है जो गैर कानूनी काम करती है।
F S S A I certificate. इसके अलावा यह व्यवसाय चूंकि खाद्य उत्पाद का है, इसलिए आपको अपने व्यापार के लिए F S S A I certificate भी प्राप्त करना होगा। इसके साथ ही इस खाद्य उत्पादों को बनाने के लिए राज्य या देश के स्वास्थ्य विभाग द्वारा रसोई का निरीक्षण करना आवश्यक है। ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन। यह रजिस्ट्रेशन हर व्यवसाय को शुरू करने के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि इससे आपके लोगों को कोई और अन्य ब्रांड या कंपनी के लोगों के द्वारा कॉपी नहीं किया जा सकेगा, जिससे ग्राहकों को आप तक पहुंचने में परेशानी नहीं होगी और उनका विश्वास आप पर बना रहेगा। जी एस टी नंबर। व्यवसाय शुरू करने से पहले आप अपने व्यवसाय के नाम पर एक चालू खाता अवश्य खोलें। इसके लिए आपके पास जी एस टी नंबर होना भी आवश्यक है। प्रशिक्षण। इस व्यापार के लिए आपको किसी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में जाने की जरूरत नहीं है। इसके लिए आप घर बैठे इंटरनेट के माध्यम से गूगल करके सभी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। गूगल पर आपको इसके लिए विभिन्न स्थान, वीडियो, आर्टिकल मिल जाएंगे, जहां से आपको चॉकलेट के बारे में सभी जानकारी मिल जाएगी और आप चॉकलेट बनाने की प्रक्रिया भी यहां से सीख सकते हैं। आपको केवल यह ध्यान रखना है कि आपकी Chocklates यूनिक बने और वह स्वाद में भी एकदम उत्तम हो, ताकि वह लोगों को आकर्षित करें और बाजार में आपको इसका लाभ प्राप्त हो सके। चॉकलेट बनाने का व्यापार के लिए स्थान। इस व्यापार के लिए आपको उपयुक्त स्थान की आवश्यकता होगी, जो कि बाजार, सुपरमार्केट और शॉपिंग मॉल हो सकता है। इसके अलावा आप घर बैठे चॉकलेट का निर्माण कर इसे बाजार में रिटेल स्टोर स्थापित करके भी इस व्यापार को शुरू कर सकते हैं। चॉकलेट बनाने का व्यापार के लिए मशीनरी एवं उपकरण। आपको चॉकलेट का निर्माण करने के लिए निम्न मशीन की आवश्यकता हो सकती है। मेल्टर। यह मशीन चॉकलेट कंपाउंड को पिघलाने के लिए उपयोग होती है। हालांकि आप अपने घर पर गैस पर भी डबल बॉयलर का उपयोग करके इसे पिघला सकते हैं। मिक्सिंग। आपको इस मशीन से पिघले हुए चॉकलेट कंपाउंड को मिक्स करने में मदद मिलेगी। इसके अलावा आप जो भी सामग्री इसमें डालेंगे उसे भी यह मशीन मिक्स कर देगी। टेम्परेचर नियंत्रित करना। आपके द्वारा बनाए हुए चॉकलेट का टेम्परेचर नियंत्रित करने में यह मददगार होगी। रेफ्रिजरेटर। Chocklates को जमाने के लिए आपको फ्रिज भी आवश्यकता होगी। इसके अलावा इस व्यापार के लिए आपको कोई और मशीन की आवश्यकता नहीं होगी। चूँकि यह व्यापार घर बैठे शुरू किया जा सकता है, इसलिए इसमें उपयोग होने वाली कुछ मशीनें एवं उपकरण आपके रसोई घर में ही उपलब्ध हो जाएंगे। चॉकलेट बनाने के लिए आपको निम्न कच्चे माल की आवश्यकता होगी। चॉकलेट कंपाउंड, सिलिकॉन के बने chocolate mould, spatula, essence, chocolate को पैक करने के लिए रैपिंग पेपर, पैकेजिंग के लिए आवश्यक सामग्री।
चोको चिप्स, नट्स, रंग, फलों का स्वाद, ट्रे एवं ट्रांसफर शीट आदि। यह सभी चीज़ें आपको बाजार में आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। इसके अलावा आप इसे ऑनलाइन वेबसाइट्स के माध्यम से भी ऑर्डर देकर खरीद सकते हैं। Chocklates को कहाँ बेच सकते हैं? आप अपने बनाए हुए Chocklates को निम्न स्थानों में बेच सकते हैं। आप अपनी Chocklates को बाजार में रिटेल दुकानों में थोक में बेच सकते हैं, जो आपसे ऑर्डर पर Chocklates बनवाकर उसे खरीदते हैं। इसके अलावा आप अपने आसपास भी अपनी Chocklates की मार्केटिंग कर खुद की एक रिटेल स्टोर स्थापित कर भी इसे बेच सकते हैं। आप अपने इस व्यापार को बढ़ाने के लिए अपनी Chocklates को ऑनलाइन वेबसाइट के माध्यम से भी बेचें, किंतु इसके लिए आपके पास एक वेबसाइट का होना आवश्यक है। इसके साथ ही आप अपनी वेबसाइट के अलावा किसी अन्य प्रतिष्ठित वेबसाइट जैसे अमेज़न, फ्लिपकार्ट आदि के माध्यम से भी अपनी Chocklates बेचकर व्यापार कर सकते हैं। मार्केटिंग की योजना। आप अपने बनाए हुए चॉकलेट की मार्केटिंग करने के लिए एक मार्केटिंग किट तैयार करें। इसके लिए आपको अपने Chocklates का कैटलॉग बनाना होगा, जिसमें Chocklates की कीमत, उसका वीडियो एवं Chocklates की विशेषताओं के बारे में जानकारी दी हुई होनी चाहिए। आप अपने व्यापार का प्रचार करने के लिए पैम्पलेट्स आदि का इस्तेमाल कर सकते हैं और ऑनलाइन इसे फेसबुक एवं ट्विटर की मदद से भी बढ़ावा दे सकते हैं। जोखिम। इस व्यापार में बहुत ही कम जोखिम है, यानी न के बराबर। अतः आप एक छोटे पैमाने पर इस व्यापार को शुरू करते हैं तो आपको इसमें कोई भी जोखिम नहीं उठाना पड़ेगा। यह एक अच्छा व्यवसाय साबित हो सकता है। निवेश एवं लाभ। इस व्यापार के लिए आपको बहुत अधिक निवेश करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इसमें जो भी कच्चा माल एवं मशीनरी का उपयोग किया जा रहा है, वह सभी के लिए आपको कुल एक लाख रुपए तक बस खर्च करने पड़ेंगे। और एक बार यह व्यवसाय स्थापित हो गया, इसके बाद आपको इससे पच्चीस से पैंतालीस प्रतिशत तक का लाभ प्राप्त हो सकता है। इसके लिए आपको अपना सौ प्रतिशत देना होगा ताकि यह व्यवसाय सफल हो और आपको अधिक लाभ प्राप्त हो। Team, staff. इस व्यवसाय के लिए आप अकेले पूरी सेना हैं, अर्थात इस व्यापार को आप अकेले भी कर सकते हैं। हालांकि आप अपनी सहायता के लिए मजदूर को रख सकते हैं, जो कि कुछ एजेंसी के साथ आपका ऑर्डर लाने ले जाने का काम करने के लिए आपकी मदद कर सकता है। बच्चों को Chocklates बहुत पसंद होती है। ऐसे में आप बच्चों को पसंद आने वाली विभिन्न तरह की Chocklates का निर्माण कर उन्हें आकर्षित कर सकते हैं और अपना व्यवसाय शुरू कर उसे सफल बना सकते हैं। उम्मीद है कि आपको वीडियो देखने से कुछ फ़ायदा या मालूम हुआ होगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना।